हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ये सामाजिक समरस्ता का माहौल बना है गावधानी की प्रतिभाओं को बड़ा मंच मिल रहा है उन्होंने कहा कि खिलाडियों को खेल मेदान में जो टीम भावना सीखने को मिल रही है वही सीख उनके भविश्य निर्मार में महतुपून भूमी का निभाएगी प्रदेश में अब शेरी ओलंपिक खेलों का भी जल्द आगाज होगा ऐसे में हर आयू वर्ग में खेलों की प्रतियाकर्शन बढ़ेगा और राजस्तान खेलों में अग्रणी राज्य बनेगा मुखे मंतरी वुधवार को रासमन जिले के उखंड भीम की ग्राम पंचाय लगेत खेडा में राजिव गांदी ग्रामीन ओलंपिक खेल के अवसर पर आयोजिस समारों को संभोधित कर रहे थे उन्होंने कहा कि ग्रामीन खेल प्रतिमाओं को मौका देकर उन्हें राज्य राष्ट्री एवं अंतराष्टी इस्तरकी प्रतिस प्रदाओं के लिए तैयार किया जा सकेगा अशोक गेलोत ने कहा कि युवाओं किसानों बुजर्गों सहीत हर वर्ग को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए जन कल्यानकारी योजना एलागू की गई हैं हर वर्ग के उत्थान और चहुमु की विकास में कोई कमी नहीं रखी गई है मुख्यमंत्री चिरंजिवी स्वास्ति बीमाय उजना में प्रदेश वासियों को 10 लाख रुपे तक की चिकित्सा सुविधाय उपलफ कराई जा रही है साथी राज्य सरकार द्वारा ट्रांस प्लाट का खर्च 20 वेहन किया जा रहा है इससे गंबीर बीमारियों से पीडित वेक्तियों को संबल मिला है इस दोरान मुख्यमंत्री ने बाबारामदेव मंदिर में दर्शन करने के बाद मेदान में खिलाडियों का उत्सावरदन किया इसके साथ ही वो जन समू से भी रूबरू हुए और बालिकाओं से आत्मियता से बातचीत भी की समारों में जिलाप्रभारी मंत्री और सहकारी मंत्री उदेलाल आंजना ने कहा कि खेल आयो जन से प्रतिभाओं को आगे बढ़ने का मौका मिल रहा है मगरा बोड के अद्दक्ष लक्षमन सिंग ने कहा कि शेतर के विकास में मुख्य मंत्री द्वारा कोई कमी नहीं रखी गई है भीम विदायक्स दर्शन सिंग रावत ने कहा कि राज्य सरकार द्वारा शेतर का सरवांगिन विकास जारी है समारों में आरुवेद राज्यमंती डॉक्टर सुबाश गर्ग सही इस्थानी जनप्रतिनी दिगन प्रशासनिक अधिकारी और गामीन उपस्तित रहे जागरुक टीवी के लिए राज समन से नरेंदर सिंग खंगारोत की रिपोर्ट